नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। दिल्ली हाईकोर्ट ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को बार-बार समन भेजे जाने पर ED को तलब किया। कोर्ट ने ED को अपना पक्ष रखने के लिए दो हफ्ते का समय दिया है। जस्टिस सुरेश कुमार कैत और जस्टिस मनोज जैन की अध्यक्षता वाली बेंच ने केजरीवाल के वकीलों से भी पूछा, ED के सामने पेश क्यों नहीं होते? आप देश के नागरिक हैं, समन सिर्फ नाम का है। इस पर सीएम के वकील अभिषेक मनु सिंघवी और विक्रम चौधरी ने कहा कि ED एएपी नेता मनीष सिसोदिया और संजय सिंह को गिरफ्तार कर चुकी है। उन्हें आशंका है कि ED केजरीवाल को भी गिरफ्तार कर लेगी। अगर केजरीवाल को सुरक्षा दी गई तो वे पेश हो जाएंगे। इस मामले पर 22 अप्रैल को अगली सुनवाई होगी। दरअसल ED ने 17 मार्च को दिल्ली शराब नीति मामले में केजरीवाल को नौवां समन भेजा था। उन्हें पीएमएलए के तहत पूछताछ के लिए 21 मार्च को पेश होने के लिए कहा गया। केजरीवाल ने 19 मार्च को समन के खिलाफ हाईकोर्ट पहुंचे थे। ED ने शराब नीति केस के साथ दिल्ली जल बोर्ड के टेंडर केस में भी केजरीवाल को समन भेजा था। इस मामले में दिल्ली सीएम को मिला यह पहला समन है। जल बोर्ड केस में उन्हें 18 मार्च को पूछताछ के लिए बुलाया गया था, लेकिन वे नहीं गए। शराब नीति केस में केजरीवाल को इस साल 27 फरवरी, 26 फरवरी, 22 फरवरी, 2 फरवरी, 17 जनवरी, 3 जनवरी और 2023 में 21 दिसंबर और 2 नवंबर को समन भेजा गया था। हालांकि वे एक बार भी पूछताछ के लिए नहीं गए। दिल्ली जल बोर्ड केस में 18 मार्च को केजरीवाल के पेश न होने पर एएपी ने कहा था कि ED का समन गैरकानूनी है। एएपी ने कहा कि जब कोर्ट से सीएम को अंतरिम जमानत मिल चुकी है तो बार-बार समन क्यों भेजे जा रहे हैं। एएपी का आरोप है कि भाजपा ED के जरिए केजरीवाल को टारगेट कर रही है। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।